नमस्कार, इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश देख रहे हैं आप। मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने तैयारियां तेज कर दी है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और सुभासपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar के बीच गुरुवार की रात वाराणसी के सर्किट हाउस में के बंद कमरे में करीब 25 मिनट की मुलाकात हुई, बातचीत हुई। इसकी पुष्टि सुभासपा के मुख्य प्रवक्ता अरुण राजभर ने की है। अरुण ने यह साफ संकेत दिया है कि लोकसभा चुनाव से पहले सुभासपा का गठबंधन बीजेपी से हो सकता है। इसकी औपचारिकता पर बृहस्पतिवार की रात मुख्यमंत्री से चर्चा भी हुई है। अरुण जल्द ही लखनऊ जाकर परिवार सहित मुख्यमंत्री से आशीर्वाद लेंगे। सुभासपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बेटे अरुण राजभर की शादी में बुलाया था, लेकिन वो नहीं पहुंच पाए थे। उनके प्रतिनिधि के रूप में सलाहकार अवनीश कुमार अवस्थी ओपी राजभर के घर गए और मुख्यमंत्री का बधाई संदेश दिया था। बृहस्पतिवार की देर रात मुख्यमंत्री वाराणसी आए तो पता चला कि सर्किट हाउस में ही ओपी राजभर भी बेटे अरुण राजभर के साथ रुके हुए हैं। ओपी राजभर से पूछा गया तो उन्होंने साफ कहा कि मुख्यमंत्री से मिलना है। रात एक बजे के बाद जानकारी मिली कि मुख्यमंत्री और ओपी राजभर की मुलाकात हुई है। दोनों नेता करीब 25 मिनट तक एक कमरे में बैठकर बात करते रहे। मुख्यमंत्री से मिलने के बाद सुभासपा नेता बाहर आए, लेकिन वहां उन्होंने किसी से भी, पत्रकारों से भी कोई बात नहीं की। दरअसल ओपी राजभर की पूर्वांचल के गाजीपुर, आजमगढ़, मऊ और बलिया में राजभर समाज के बीच अच्छी पैठ है। 16 विधानसभा क्षेत्रों में मजबूत पकड़ बताई जाती है। पिछले विधानसभा चुनाव में ही सपा से गठबंधन के बाद सुभासपा का प्रदर्शन अच्छा था, इसीलिए सुभासपा को जोड़ने में भाजपा अपना फायदा भी देख रही है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भी ओपी राजभर से मिले थे। दोनों नेताओं ने राजभर के घर जाकर बेटे और बहू को शादी की शुभकामनाएं भी दी थी। इसके साथ इसके बाद से ही भाजपा और सुभासपा के बीच गठबंधन की चर्चा आम हो गई थी। इन दिनों बनारस राजनीति का केंद्र बना हुआ है। आगे चुनाव की और भी तैयारियां होंगी। आप सभी तक हर अपडेट्स पहुंचाएंगे और जल्द बताएंगे कि क्या भाजपा और सुभासपा के बीच गठबंधन होना है या नहीं। हर बड़ी अपडेट्स में बने रहने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश। धन्यवाद।